और मुंबई में लोकल में सफर करने वालों के लिए राहत भरी खबर है मुख्यमंत्री उधव ठाकरे ने ऐलान किया है कि 15 अगस्त से मुंबई में लोकल सेवा शुरू हो जाएगी लेकिन शर्तों के साथ आखिर क्या हैं वो शर्तें देखिए स्रुपोर्ट मुंबई लोकल में सफर करने वालों के लिए मुख्यमंत्री उधव ठाकरे ने बड़ा एलान किया है CM ठाकरे ने कहा 15 अगस्त से मुंबई लोकल ट्रेन से वाए शुरू हो जाएगी हाला कि लोकल ट्रेन में उन्हीं लोगों को यात्रा करने की अनुमती होगी जिने कुरोना वाइरिस रोधी टीके की दोनों खुरा के लग चुकी है दूसर डोस लेने की 14 दिनों के बाद ही यात्रियों को लोकल में सफर करने की अनुमती दी जाएगी दरसल लोकल ट्रीन में यात्रा करने के लिए यात्री पास की जरूरत होती है जिसे अब यात्री मोबाईल एप के माध्यम से जाउनलोड कर सकेंगे साथ ही ऐसे लोग जिनके पास स्मार्टफोन नहीं है वो म्यूनिस्पल वार्ट कर्याले से या उपनगरिय रेल्विल स्टेशन से फोटो पास ले सकते हैं झाले से दिस बार्ट कर दिसे लोग भी जात्री पास के बार्ट कर सकते हैं